आगामी कार्यक्रम प्रायोजित किया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।
मुझे कम से कम दस मिले और मुझे यकीन है कि वहाँ और ज्यादा है, लेकिन मुझे कम से कम दस गलत मानसिकताएँ, गलत तरीके जो इजरायली सोचते थे कि मुझे विश्वास है उन्हें जंगल में घूमता फिरता रखेगा। ये उनके दुश्मन नहीं थे। हम अक्सर सोचते हैं खैर यदि शैतान और यदि और यदि और लेकिन लेकिन और लेकिन यदि, लेकिन वास्तव में कई बार हम खुद ही अपनी समस्या होते हैं। ये हमारी समस्या नहीं है, वो हमारी समस्या है। हमारी समस्या के प्रति हमारा रवैया ही हमारी समस्या है। हमारी समस्या के प्रति हमारी मानसिकता वही हमारी समस्या है। यहाँ तक कि जब हमें समस्या होती है हम सोचते हैं खैर ये मेरे लिए बहुत ज्यादा है, मैं और नहीं कर सकता। खैर ये गलत मानसिकता है जो आपको बंधन में रख सकते हैं, लेकिन यदि आप सोच सकते हैं मैं मसीह के द्वारा वो सब कुछ कर सकता हूँ जो मुझे करना है और मुझे वो मजबूती देता है। ये बस इसमें से बाहर निकलने का सीधा सा मामला है। और अगला गलत रवैया जो इजरायलियों में या जिसकी वजह से वे बहुत सी मुसीबतों में पड़ते थे और हम भी बहुत सी मुसीबतों में पड़ेंगे और हमें वादे की दी हुई जमीन में रहने से दूर रखता है। ये मेरा कसूर नहीं है। ये मेरा कसूर नहीं है कि आप जानते हैं मुझे अच्छी नहीं लग रही है बात। ये मेरा कसूर नहीं है। ये मेरा कसूर नहीं है कि मैं कर्जे में हूँ। ये मेरा कसूर नहीं कि मेरी शादी टूट रही है। ये तुम्हारा कसूर है। ये मेरा कसूर नहीं है कि मेरे जीवन में इतने सारे झंझट है। आपको बताऊँ, केवल सच्चाई ही आपको आजाद करेगी। ये किसी और की सच्चाई के बारे में नहीं है जो मुझे आजाद करेगी, ये मेरी ही सच्चाई है जो मुझे आजाद करेगी। अब यहाँ हम थोड़ा और आहार लेने वाले हैं तो तैयार हो जाइए, ठीक है? ये कैसा लगेगा यदि आप कह सकते हैं आप जानते हैं मैं अच्छा महसूस नहीं करती क्योंकि मैं अपने शरीर का ध्यान नहीं रखती। मैं ऐसे नहीं सोती जैसे मुझे सोना चाहिए, मैं वैसे नहीं खाती जैसे खाना चाहिए, वैसे नहीं रहती। <laughs> मैं कर्ज में हूं क्योंकि मैं बहुत ज्यादा पैसा खर्च करती हूँ। <laughs> कोई भी जो कमाई से ज्यादा खर्च करता है कर्ज में तो होगा ही। मैं बुद्धिमानी से व्यवहार नहीं करती, मैं भावनाओं से चलती हूँ। मेरी शादी मुश्किल में है क्योंकि मैं स्वार्थी और मेरे साथ निभाना मुश्किल है और मेरा मुंह बहुत बड़ा है। मैं करीब तीस मिनट में यहाँ से जा रही हूँ और इसलिए मुझे सहन करना होगा और हमें ये बच्चा चाहिए, ठीक है? अब हम कठिन प्रसव पीड़ा में जाने वाले हैं।
बिना <laughs> बिना किसी बेहोशी के वैसे भी। मेरे जीवन में गड़बड़ियाँ हैं क्योंकि मैंने परमेश्वर का कल नहीं माना। आप कहते हो नहीं ये सही नहीं है सिस्टर Joyce, मैं समस्याओं में हूँ क्योंकि मेरे साथ दुर्व्यवहार हुआ था। मेरे पास समस्याएँ क्योंकि मुझे त्याग दिया गया था। मेरे पास समस्याएँ हैं क्योंकि मुझे वही अवसर नहीं मिले जो दूसरों को मिले। मेरे सब दोस्तों को कॉलेज जाने का अवसर मिला, मुझे कॉलेज जाने को नहीं मिला। मेरे पास समस्याएँ क्योंकि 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 क्योंकि। खैर, क्या आप जानते हैं? हाँ, वहाँ चीज़ों से हमें निपटना चाहिए क्योंकि हमारे साथ जो हुआ उसका कारण चीज़ें ही हैं। और आपके इस तरह होने का कारण ये हो सकता है, लेकिन आप उन्हें इस तरह बने रहने का बहाना नहीं बना सकते हैं। जिस पल एक कारण बहाना बन जाता है तो हम उसके फंदे में फंस जाते हैं और शैतान बहुत खुश है इस पूरी बात से। आ, हम जानते हैं ये कैसे शुरू हुआ। क्या हम उत्पत्ति अध्याय तीन पर जाएँ? ये शुरुआत से शुरू करते हैं। दोष देना बगीचे से शुरू हुआ। उत्पत्ति तीन बारह और तेरह। और आदमी ने परमेश्वर से कहा, जिस स्त्री को तूने मुझे दिया है। <laughs> आप भी नहीं चाहते हैं कि मैं औरत वाली पूरी कहानी शुरू करूं? मेरे पास उसके लिए समय नहीं है, हमेशा औरत ही होती है। खैर, मुझे कम से कम ये कहना चाहिए, यह हव्वा का कसूर नहीं था कि आदम ने सेब खाया। खैर, उसने ये उसे दिया और उसने उसे ललचाया। खैर, वो तो तथाकथित बगीचे का आदमी था, बगीचे का आदमी। और जब उसने उसे वो सेब पेश किया, उसे कहना चाहिए था, और तेरी समस्या क्या है? तू जानती है परमेश्वर ने हमसे क्या कहा है, लेकिन उसने ये खाया और फिर उस पर दोष लगाया अपनी जीवन की गड़बड़ी के लिए। और फिर बेशक हव्वा ने शैतान को दोष दिया। खैर, ये सांप था, उसने आके मुझे मोह लिया और मुझे धोखा दिया और मुझे मात दी। और उन दोनों को बस सीधे से और प्यार से इतना करना था जो परमेश्वर ने उन्हें करने के लिए कहा था। परमेश्वर हमें जो करने के लिए कहते हैं हम करते नहीं हैं और फिर हमेशा दूसरे पर दोष डालना चाहते हैं। यही स्थिति हमने अब्राम और सारे के साथ देखी है। आइए पल भर वहां चलते हैं। उत्पत्ति अध्याय सोलह वचन एक से पांच। अब अब्राम की पत्नी सारे के कोई संतान न थी और उसके हाजिरा नाम की एक मिस्री दासी थी और सारे को अपनी समस्या हल करने का एक शानदार विचार आया, मुझे पता है हम क्या करेंगे। हाँ! तो उसने अपनी दासी को अब्राम को दिया, उससे उसके साथ संबंध बनाने को कहा। आप में से कितनी महिलाएँ जानती हैं कि ये कोई बहुत शानदार नहीं था? कोई भी समझदार औरत जानती है कि ये समस्या है जो बाद में होने वाली है। अब बस <laughs> निष्पक्ष तौर से ये ऐसा कुछ था जो उन दिनों अलग-अलग समय पर हुआ, लेकिन परमेश्वर ने उन्हें यह करने के लिए नहीं कहा था। उन्होंने कहा था, मैं तुझे तेरा अपना बेटा तेरे ही अंश दूँगा। लेकिन वे क्या नहीं चाहते थे? इंतजार, प्रतीक्षा करें और <laughs> धैर्य रखें। तो यहाँ केवल कुछ वचन मामला समझने के लिए। वचन तीन, सो सारे की ये बात अब्राम ने मान ली। सो जब अब्राम को कनान देश में रहते दस वर्ष बीत चुके थे, उसकी स्त्री सारे ने अपनी मिस्री दासी हाजिरा को लेकर अपने पति अब्राम को दिया कि वो उसकी दूसरी पत्नी हो, और वह हाजिरा के पास गया और वह गर्भवती हुई, और जब उसने जाना कि वह गर्भवती है तब वो अपनी स्वामिनी को अपनी दृष्टि में तुच्छ समझने लगी। अब उसे एक रवैये के साथ दूसरी पत्नी मिली। तब सारे ने अब्राम से कहा, यह आता है जो उपद्रव मुझ पर हुआ तो तेरे ही सिर पर हो, मैंने तो अपनी दासी को तेरी पत्नी कर दिया, पर जब उसने जाना कि वो गर्भवती है तब वो मुझे तुच्छ समझने लगी। अब्राम ने ये तुम्हारा कसूर है, दोष किसी दूसरे को देना। सालों साल मैंने अपने बुरे व्यवहार का दोष इस हकीकत पर डाला कि मुझसे दुर्व्यवहार किया गया था। सालों तक मैंने दोष किया, मैंने दोष दिया, मैंने दोष दिया। ये कभी मेरा कसूर नहीं था, यह हमेशा कोई दूसरा था, यह हमेशा कुछ और था। मैंने अपनी अप्रसन्नता का दोष कुछ और चीजों पर डाला और मैंने बहुत से साल उसी बेवकूफी के पहाड़ के इर्द गिर्द घूमने में बर्बाद कर दिए। ये मेरा कसूर नहीं है, यही तो है, ये वही तो है। यदि मेरे पास ज्यादा पैसा होता मैं खुश होती, यदि मेरे पास बड़ा घर होता मैं खुश होती, यदि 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 मेरी पीठ में दर्द न होता मैं खुश होती। मैं कभी खुश नहीं हो सकती, या चाहे मेरे पास कुछ भी होता, क्योंकि मेरे पास एक समस्या था।
कोई भी पाप क्षमा किया जा सकता है, लेकिन तब तक नहीं जब तक आप सच्चाई का सामना न करें। सच्चाई और दया साथ मिलते हैं। बिना सच्चाई के दया नहीं हो सकती। आपको निंदनीय महसूस नहीं करना चाहिए, आपको दोषी महसूस नहीं करना चाहिए, लेकिन आपको इसका सामना करना चाहिए और परमेश्वर को सौंप दे। इससे फर्क नहीं पड़ता कि ये कितना भद्दा है, इसका सामना करे। इसे, ये क्या है, इसे बुलाएं, परमेश्वर को सौंप दे और जंगल में से तेजी से मार्ग निकालना सीखे और इस शानदार जीवन का आनंद लें जिसे हमें देने के लिए यीशु मरे। आज लोगों से पूछना चाहते, कृपया अपने जीवन की हर चीज के लिए किसी दूसरे को दोष देना बंद करें। मैं एक मिनट के लिए भी जारी रखने वाली नहीं हूं क्योंकि इसका फैसला होना चाहिए। अपने खराब रवैये के लिए कृपा करके अपनी परिस्थितियों को दोष देना बंद करें। विश्वासी होने के नाते हमें खराब परिस्थितियों में भी अच्छा रवैया रखने के योग्य होना चाहिए। हमें संतुलित समूह होना चाहिए। वहाँ हमें यीशु के बारे में सोचना अच्छा लगता है। यीशु वही है, कल था, आज है और हमेशा के लिए। खैर सोचे तो वो कहाँ रहते हैं? आप में और मेरे में, और वो हमारे में रहते हैं। हमें दुनिया में बाहर जाने के लिए तैयार करते हैं कि हम वही व्यवहार करें जिस तरह का व्यवहार वो करते थे उस प्रकार की परिस्थिति में, एक उदाहरण बनने के लिए। हमारे पास हमेशा हर चीज के लिए एक बहाना होता है, हमारा कोई कसूर नहीं। बाइबल में लिखा है यीशु अनुग्रह और सत्य से भरे हुए आए। अनुग्रह सदा उपलब्ध है, परमेश्वर की अगुवाई हमेशा उपलब्ध है, निःशुल्क। लेकिन जब तक हम सच का सामना नहीं करते, इसके साथ रहने की मुझ में हिम्मत नहीं है या यकीनन इसे न कर पाने का। गलत सोच का नमूना सात। मैं अपने लिए अफसोस महसूस करती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सी समस्याएं हैं। आत्मदया सबसे बेकार भावना है। आपको आत्मदया की लत लग गई है और हर बार जब आपको अपना रास्ता नहीं मिलता, पहली प्रतिक्रिया जो आपकी होती है अपने लिए अफसोस महसूस करना। आत्मदया, जब आपको ये अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन ये सच है।
क्यों सिस्टर Joyce, मैं एक मूर्ति पूजा नहीं करूंगा? जब हम आत्मदया से भरे होते हैं, हम स्वयं की तरफ मुड़कर खुद ही की पूजा करते हैं और सब जिस बारे में सोच सकते हैं वह मैं, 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 मैं। इस बारे में ही हम सब सोचते हैं, तुमने मेरे साथ क्या किया, मैं क्या नहीं हूँ, तुम मेरे लिए क्या कर रहे हो, मेरे साथ क्या हुआ। प्लीज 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 प्लीज, जब कुछ आपके अनुसार नहीं हो रहा है और आप ये सचमुच कर सकते हैं, <laughs> जाओ। नहीं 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 नहीं, मैं दयनीय और शक्तिशाली नहीं हो सकती। मैं यहाँ बैठ के पूरा दिन अपने लिए अफसोस करके दिन बर्बाद नहीं कर सकती। परमेश्वर मेरा ध्यान रखेंगे। यदि मैं परमेश्वर पर भरोसा कर सकती, परमेश्वर मेरा ध्यान रखेंगे। अब मुझे इसे खत्म करने दो, लेकिन बस कह रही हूँ, पूरी बात नहीं बल्कि बस मुद्दे की बात कर रही हूँ। आप में से कईयों को ब्रेक थ्रू नहीं मिल रहा है सिर्फ इसलिए कि आप आत्मदया को छोड़ेंगे नहीं। अपने खुद के लिए अफसोस करने से परमेश्वर का हाथ नहीं हटता। <laughs> केवल विश्वास परमेश्वर को हिलाता है और विश्वास एक सकारात्मक आशापूर्ण उम्मीद है किसी भी पल में मेरे साथ कुछ अच्छा होने वाला है। आमीन। अपने खुद के लिए अफसोस महसूस नहीं कर सकते। मुझे लुका उन्नीस में जक्कई की कहानी पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। मेरे पास उसमें जाने का समय नहीं है, लेकिन मैं बस आपको बताती हूँ, यीशु नगर में आ रहे थे और जक्कई बाकी भीड़ के साथ उन्हें देखना चाहता था, लेकिन वो छोटे कद का आदमी था और लोगों की भीड़ के ऊपर देख नहीं सकता था। और जानते हैं, हम सब कहीं ना कहीं छोटे पड़ते हैं। <laughs> तो मुझे लगता है कि जक्कई इस कहानी में इस तथ्य के अलावा भी वो औरों की तरह लंबा नहीं था और भी बहुत कुछ है। मुझे लगता है उसमें हमारे लिए एक संदेश है। हम सब कहीं ना कहीं छोटे पड़ते हैं, खैर बजाय इसके कि वो बैठे अपने लिए अफसोस करता। और किसी को यीशु को देखने को मिल रहा है, मैं यीशु को नहीं देख सकता क्योंकि मैं नाटा हूँ। भाई, नाटा होना कितना बड़ा बम्पर है। मैं जीवन में सब कुछ गंवा रहा हूँ सिर्फ इसलिए कि मैं नाटा हूँ। नहीं, बाइबल में लिखा है जक्कई बाकी लोगों से आगे भागकर एक पेड़ पर चढ़ गया ताकि वो यीशु को देख सके। आप में से कुछ को पेड़ पर चढ़ने की जरूरत है। आप जहां कम पड़ते हैं और आपके पास नहीं है उसके लिए दोष देना छोड़ देने की जरूरत है। आपको जो आपको लगता है कि आपका दुर्भाग्य है या आपकी तथाकथित अक्षमता है, उसके लिए अपने चारों ओर कोई रास्ता ढूंढे। जक्कई एक पेड़ पर चढ़ गया ताकि जब यीशु आए उसे देख सके। लेकिन यहाँ एक अद्भुत बात है, बाइबल में लिखा है जैसे ही यीशु वहां से गुजरे उन्होंने ऊपर दृष्टि कर जक्कई को पेड़ पर देखा।
हैरानी कि उनका ध्यान पेड़ की तरफ कैसे गया। जक्कई के निर्धारित आत्मा में कुछ था जिसने यीशु की आत्मा से कुछ कहा, और जब आप अपनी आत्मा में आत्मदया के बजाय दृढ़ संकल्प रखते हो, आप यीशु का ध्यान आकर्षित करेंगे। और आप जानते हैं उन्होंने जक्कई से क्या कहा, नीचे उतर आ क्योंकि आज मुझे तेरे घर में भोजन करना है। वाओ, ओहो, हे हे हे, आओ भी। लेकिन हम ये ना भूले उसे पेड़ पर चढ़ना पड़ा। खैर, पेड़ पर चढ़ना, मैं पेड़ पर नहीं चढ़ सकती, ये बहुत मुश्किल है। मैं पेड़ पर नहीं चढ़ सकती, यदि मैं गिर गई तो। <laughs> शायद मेरे पास एक प्रॉप्स टीम को एक पेड़ बनाना चाहिए ताकि मैं एक मिनट में उस पर चढ़ सकती। आमीन। अपने लिए अफसोस करना बंद करें, दोष देना बंद करें, खुले दरवाजों की तलाश शुरू करें, अवसरों की तलाश शुरू करें, रचनात्मक होना शुरू करें। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या थे, मैं क्या था, इस बारे में बात करना बंद करें और मैं क्या हूं इस बारे में बात करना शुरू करें। मेरे साथ दुर्व्यवहार हुआ था, लेकिन मैं मसीह में परमेश्वर की धार्मिकता हूँ। आप कह सकते हैं खैर मैं एक वेश्या थी, लेकिन आप कह सकते हैं मैं Yesumasi में एक नया जीव हूँ। बुरी चीजें बीत जाती है और सब चीजें एकदम नई हो जाती हैं। उस बारे में ज्यादा बात ना करें कि आप क्या थे, आप यीशु में क्या हैं, इस बारे में बात करना शुरू कर सकते हैं। वुहू! मैं अपने आप को इतना खुश करती हूँ जब मैं उपदेश देती हूँ। <laughs> गलत सोच का नमूना नंबर आठ। मैंने बहुत सारी गलतियां की हैं कि मैं धन्य हूं। वाह, क्या ये नरक की खाई का एक झूठ है? इफिसियों अध्याय एक। हमें यहाँ इफिसियों में सब कुछ मिल सकता है जिसकी हमें जरूरत है। इफिसियों अध्याय एक वचन तीन से पांच। हम्म, हमारे प्रभु Yesumasi के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में से सब प्रकार की आशीष दी है। वो हमें इसलिए आशीष नहीं देते क्योंकि हम इसके लायक हैं, वो हमें आशीष देते हैं क्योंकि हम मसीह में हैं, जैसा उसने हम हमें जगत की उत्पत्ति से पहले उसमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोष हों। वचन पांच, और अपनी इच्छा की सुमति के अनुसार हमें अपने लिए पहले से ठहराया कि Yesumasi के द्वारा हम उनके लेपालक पुत्र हों।
क्यों? क्योंकि इसमें उन्हें खुशी मिलती थी और ये उनका इरादा था। परमेश्वर किसी को आशीष नहीं देते क्योंकि वे इसके लायक हैं, क्योंकि हमसे एक भी इसके लायक नहीं है। वो हमें आशीष देते हैं क्योंकि वो रह नहीं सकते, वे बस एक आशीष दाता हैं। और जब आप इस तरह का निःशुल्क प्रेम और निःशुल्क अनुग्रह परमेश्वर से प्राप्त करते हैं, तब एकदम से अचानक आप दुनिया में बाहर निकलना शुरू करते हैं और आप लोगों से प्रेम कर सकते हैं, इसलिए नहीं कि वे इसके लायक है, बल्कि सिर्फ इसलिए कि आप इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते यदि आप किसी को आशीष न दे। बजाय अधीरता के दौरों के अब मुझे आशीर्वाद के दौरे आते हैं। मैं करती हूँ। आप उस दिन में मेरे आसपास होना नहीं चाहते जब मुझे आशीर्वाद के दौरे आ रहे हों। मैं हूं तुम्हारे लिए कुछ खरीदना, मैं आपको कुछ देने वाली हूं, मैं आपके लिए कुछ करने वाली हूं, मैं आपका निर्माण करने वाली हूं, मैं आपको उपदेश देने वाली हूं। इससे पहले कि आप मुझसे दूर हो, मैं आपको बेहतर महसूस कराना चाहती हूँ, जैसा कि आप थे जब आप आए। परमेश्वर से कैसे प्राप्त करना, ये मुझे सीखना पड़ा। मैं हर समय परमेश्वर से कहती हूँ, आज आप किसी के लिए कुछ भी करना चाहते हैं तो मैं यहाँ हूँ। मैं एक छोटा सा आत्मिक जानवर हूँ, मैं ये सब ले लूंगी। आपको बस इतना जानना चाहिए कि आप मसीह में क्या हैं। परमेश्वर सब कुछ बढ़ चढ़ के बहुतायत से बढ़कर करने में सक्षम है, जिसकी हम कभी उम्मीद मांगने या सोचने की हिम्मत कर सकते हैं। हमें निडर होके अनुग्रह के सिंहासन तक पहुंचने की हिम्मत होनी चाहिए। आप परमेश्वर के साथ अपने संबंध के दौरान हिम्मत कर सकते हैं, लेकिन अपमानजनक नहीं। लेकिन निडर इसलिए नहीं कि आप सब कुछ नहीं करते हैं, लेकिन क्योंकि आप उस एक की आराधना करते हैं। आप इसे कितने जानते हैं कि आप आशीर्वाद के लायक नहीं हैं? मैं चाहती हूँ कि आप पूरे दिन परमेश्वर से पूछना शुरू करें, प्रभु मैं जानता हूँ मैं इसके लायक नहीं हूँ, लेकिन मुझे आशीष दे। मैं आपसे आशीर्वाद की उम्मीद करता हूँ, मैं आपके आशीर्वाद की प्रतीक्षा कर रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं जहाँ कहीं जाऊँ आप मुझ पर कृपा रखें। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे लिए द्वार खोले। मैं अच्छी नौकरी की उम्मीद करता हूँ, मुझे अच्छी तनख्वाह की उम्मीद है, मैं रेस्टोरेंट में अच्छी जगह पर उम्मीद रखता हूँ। मेरे लिए नहीं कि मैं इसके लायक हूँ, लेकिन क्योंकि मैं एक महान और एक शक्तिशाली परमेश्वर की सेवा करता हूँ। और मैं जोड़ सकती हूँ, यदि आप ये मांगने वाले नहीं हैं तो आपको ये नहीं मिलेगा। तुम पाते नहीं हो क्योंकि तुम मांगते नहीं हो। गलत सोच का नमूना नंबर नौ, मुझे वो चाहिए जो आपके पास है, मैं ईर्ष्या रखती हूँ।
इज़राइलियों को मरियम और हारून मूसा से ईर्ष्या करते थे। वे उसका अधिकार चाहते थे, वे उसका पद चाहते थे। बाइबल में लिखा है, नीति वचन चौदह तीस कहता है कि डाह और ईर्ष्या हड्डियों के लिए सड़न है। ईर्ष्या, डाह, आपको ईर्ष्या के प्रति सावधान होना चाहिए। पिछले सप्ताह मैंने अपने दिमाग में आने वाले कुछ ईर्ष्यात्मक विचारों का पता लगाया और मुझे अच्छा लगता है कि पवित्र आत्मा मेरे जीवन में सक्रिय है जो इन बातों की तरफ इशारा करता है ताकि मैं केवल बैठी न रहूँ और शैतान को मेरे मन में कबाड़ भरने दूँ। और हर बार जब शैतान मेरे मन में किसी के बारे में ईर्ष्या का विचार डालता है, मैं उनके लिए आशीर्वाद की प्रार्थना करती हूँ। मैं इसको सहन नहीं कर सकती, मैं इसको सहन नहीं कर सकती। मेरे से दूर हो जा शैतान, मैं किसी से ईर्ष्या करने वाली नहीं हूँ। मैं नहीं करूंगी, मैं नहीं करूंगी, मैं नहीं करूंगी। मैं उसे अपने दिमाग में घूमने नहीं दूंगी कि वो मुझ में जड़ पकड़ ले। हम सब चाहते हैं गलत मानसिकताओं से आज़ाद होना जो हमें अच्छा जीवन जीने से दूर रखती है, जो परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे पास हो। और ऐसा करने के लिए हमें अपने विचार करने के तरीकों को बदलने की ज़रूरत है। हमें उसी तरह सोचना शुरू करना चाहिए जैसे परमेश्वर सोचते हैं। हम सचमुच एक ब्रेक थ्रू पा सकते हैं विश्वास के द्वारा कि हमारे साथ हर रोज़ कुछ अच्छा होने वाला है। अच्छी चीज़ों पर विश्वास करें और नकारात्मक चीज़ों पर विश्वास करना बंद कर दें। परमेश्वर के पास आपके जीवन के लिए अच्छी योजना है। हमेशा सोचें, मेरे जीवन के लिए परमेश्वर के पास अच्छी योजना है। मुझे सचमुच लगता है ये बहुत ज़्यादा मदद करेगी। मेरे ख्याल से हम जितना मन को नया करते हैं उतना ही अधिक हम परमेश्वर के चरित्र को जानते हैं, उतना ही अधिक हम परमेश्वर के वचन को जानेंगे। प्रभु आपको आशीष दे, आपका दिन अच्छा हो।
Joyce Meyer Ministries में आप हमारे लिए बहुत ही कीमती हैं, जितना कि आप जानते हैं। हम आपकी सराहना करते हैं और इस सेविकाई को दुनिया भर में संभव बनाने के लिए हम अपने दोस्तों और सहभागियों को धन्यवाद देते हैं। हम साथ मिलकर भूखों को खाना खिलाते हैं, गरीबों को कपड़े देते हैं और कई देशों में सुसमाचार बांटते हैं। अपना प्रार्थना निवेदन भेजने के लिए कृपया आज ही संपर्क कीजिए। हमारे स्रोतों के बारे में और भी जानिए। Joyce की सभाओं की सूची देखिए। हमारे साथ सहभागी बनने के लिए, क्योंकि हम दुनिया भर में मसीह के प्रेम को बांटते हैं।
इसका खर्च उठाया है Joyce Meyer Ministries के मित्रों और सहयोगियों ने।